भाई देखिए, सबसे पहले सलाम अलैकुम, नमस्कार, प्रणाम, आदाब, जय सिया राम। भाई आज हमने इस तरीके के कपड़े पहने हैं तो थोड़ा सा समझ रहे हैं आप। मुद्दा था hijab का। बाहर के देशों में तरक्की वर्की जहाँ पे इस्लामिक कंट्रीज हैं, वहाँ पे hijab को लेकर के भाई साहब लड़कियों ने बवाल कर रखा है। कहीं बाल काट रही हैं, ऑब्वियसली अपने बाल काट रही हैं, कहीं पे नारेबाजी कर रही हैं, प्ले कार्ड्स दिखा रही हैं, कहीं पे आगजनी कर रही हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि वो चाहती हैं कि इन hijab विजाब से हमें मुक्ति मिले, हमें नहीं चाहिए hijab. और वहीं उसका उल्टा, उसका उल्टा हमारे देश में, इंडिया में। क्यों? स्टाइल अच्छा है ना, क्यों? तो क्यों इसलिए क्योंकि एक होती है खुजली जो कि नसूर बन जाती है, वो हमारी तरफ है और जो हमारे जैसे लोग फैलाते हैं। पर अपार्ट फ्रॉम दैट, जो कोर्ट का व्यक्तव्य व्यक्तव्य वक्तव्य हाँ वक्तव्य आया है, उसके अनुसार पहले जो जज साहब थे हेमंत हेमंत गुप्ता जी हाँ, उन्होंने कहा कि भाई ऐसा है, hijab जो है वो नहीं लागू होना चाहिए, स्कूल के अंदर hijab नहीं होना चाहिए। और वहीं दूसरी ओर कर्नाटका के जो दूसरे वाले जो जज हैं, जिनका नाम बड़ा क्या नाम है, सुधांशु धूलिया, वो कहते हैं कि भाई बच्चियों की जो पढ़ाई है उसका अर्जा नहीं होना चाहिए, वो अगर पहन के आना चाहती हैं तो पहन लें, क्या प्रॉब्लम है। लेकिन अगर वो नहीं आ पा रही हैं स्कूल में तो कितनी बड़ी गलत मैसेज जाता है कि लड़कियों की पढ़ाई रोकी गई है सिर्फ hijab की वजह से। देखिए दोनों ने कितना अच्छा सोचा। एक बंदा कह रहा है हेमंत गुप्ता कि भाई अगर हमने आज ये लागू कर दिया तो कल को कोई और उठ खड़ा होगा कि भाई हमारे यहाँ तो ये करते हैं, हमारे यहाँ वो करते हैं, हमारे यहाँ जीन्स पहनते हैं। उनका कहना भी सही है और दूसरे वाले का भी सही है कि यार पढ़ाई का जो हर्जा वो नहीं होना चाहिए। तो अभी जो है मामला कोर्ट में अटका हुआ है, मतलब अभी जो है मेन जो है वहाँ से कोई उनको प्रॉपरली ये नहीं बताया गया कि hijab इज़ बैन और hijab is in the air, I mean वो हाँ हो गई है उसके लिए। बहरहाल ये तो हो गई एक बात। अब आते हैं हम दूसरी बात पे।
चलेगा ना ये सब? हाँ, कट कर देना, यहाँ पे कर देना कट, क्योंकि देखो क्या है कि बीजेपी के दो दिन लोग घूम रहे थे यहाँ पे, तो हम यहाँ कपड़ा भी वही पहन के आए थे, जल्दी जल्दी में आए थे यार, तो दिखा नहीं, हमने यही पहन लिया, बाहर आके देखा तो ये तो भगवा कलर का था। हमने कहा अरे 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 चलो थोड़ी सी, क्योंकि देखो हमें काम वाम नहीं मिल रहा है तो हमें थोड़ी सी तो करनी पड़ेगी ना, तो हमने कर दी। तो अब बात आती है हमारी जैसों की। भाई साहब क्यों नहीं हो hijab, बताओ ज़रा आप हमें, क्यों नहीं हो? अगर hijab नहीं होगा तो हम अपनी रोटियां कैसे सेकेंगे? हम ये कैसे बना पाएंगे कि भैया अब रोटियां सेक रही हैं, पराठा सेकेगा, पूरी सेकेगी, अब ये होगा वो, क्यों? देखिए मेरे पे, यानी मैं इज इक्वल टू जावेद सांप, नसीर सांप, बरखा सांप, कन्हैया खान सांप, जितने भी हम हैं ये सबका पूरा पूरा गैंग है, ओवैसी सांप। तो जितने हैं हम लोगों ने डिसाइड किया कि यार देखो ऐसा है, एक पुछ पुछ करता रहेगा, दूसरा एक्शन लेगा, इधर वाला पुछ पुछ कर दे, फिर जैसे अभी मैंने किया, मैंने बीजेपी की तारीफ कर दी एक तरफ तो कि भाई दोनों जजेस ने कितनी सही बात की है, लेकिन अब मैं आ गया हूँ औकात पे, और हमारी औकात तो आपको पता ही है। अच्छा सॉरी, क्योंकि आपको हंसी नहीं आई मुझे पता है, लेकिन कंधे तो मेरे उछल गए ना, क्योंकि हम अपनी बात पे तो हंसी लेते हैं। खैर ये एक दूसरे तरीके की बात थी, पर बात ये है कि देखिए साहब, ये जो मुद्दे हैं कि मस्जिद के आगे से अगर हिंदुओं का कोई आ, क्या बोलते हैं जुलूस निकल रहा है, शोभा यात्रा निकल रही है, उसमें अगर हमने बवाल नहीं किया, हमारे जो छोटे छोटे जो हमने फेंके हुए हैं उन्होंने बवाल नहीं किया, तो लानत है हम पे। hijab के ऊपर अगर हमने तीखी टिप्पणी नहीं की तो लानत है हम पे। अगर हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हमने नहीं खिलवाया तो लानत है हम पे। सही काम को गलत तरीके से बताया नहीं बताया तो लानत है हम पे। और वैसे तो लानतें इतनी हैं हम पे कि हम क्या बताएं आपको, पर देखिए जो बात है वो है, उसमें तो कोई दोराय है ही नहीं कि हम जो हैं अपने आप को ही प्रमोट करते रहते हैं, लेकिन सही बात जो होती है उससे हम कन्नी काट लेते हैं। क्यों? क्योंकि हम अंदर से जानते हैं कि बात तो सही हो रही है, विकास भी हो रहा है। अब दो चार चीज़ें रह जाती हैं तो सत्तर सालों से इतनी रह गई तो उसमें क्या है भैया। ये पार्ट भी काट देना, थोड़ी सी उनकी तारीफ हो गई बीजेपी वालों की, तो मैं वो करना नहीं चाहता, लेकिन जब काम अच्छा कर रहा हो बंदा तो हो ही जाती है अपने आप। एनीवेज, तो अब बात आती है hijab की। उसका जो मेन रीज़न अब मैं आपको बताता हूँ हम क्यों कहते हैं। चार लौंडे लड़कियां छेड़ रहे थे, छेड़ दी, लड़की ने झापड़ भी मार दी और चल भी दी, बात किस्सा ख़त्म हो गया। अब आई तीन लड़कियां जिन्होंने hijab पहना हुआ था, उन्होंने उनको नहीं छेड़ा। मान बताइए क्यों? क्योंकि तीनों जो लड़के थे वो थे सलीम, जावेद और राशिद। उनको था कहीं हिजाब के अंदर घर का ही माल ना हो, समझे? इसलिए जा रही है ये कि ये हिजाब हो, इसलिए नहीं जा रही कि स्कूल जाना है, ये अब सब बेकार बकवास बवाल। सही बात जो है ये आज Javed Akhtar ने आपको बताई। Javed Akhtar जो भी है, इससे क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है। मैं इसी तरीके की मज़ेदार खबरें आपकी तरफ लाता हूँ, लॉजिकल। हम झूठ भी बोलते हैं तो लॉजिकली, वरना तो किसकी कली। <laughs> जब अनार की नहीं हुई कली तो हमारी क्या बात की कली। फिर लौटेंगे आपके पास, लेकिन आप हमारी जिहाद पना भी समझिए और हमारा एक जो गैंग है उसको भी समझिए, और भगवा हमने क्यों धारण किया उसको भी समझिए। चलता हूं। शबाना जरा पानी पिलाना, गला सूख गया है मेरा।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।